Hello learners, welcome back to my channel Literature Seeker. मैं हूं आपकी दोस्त माही। तो दोस्तों, आज हम victorian poet ROBERT BROWNING के बारे में बात करेंगे, जैसा कि आप लोगों ने मेरे टाइटल से देख ही लिया होगा। ROBERT BROWNING के बारे में तो सबने पढ़ा ही होगा, जो भी हमारे इंग्लिश लिटरेचर के दोस्त हैं। तो उनसे रिलेटेड मैं काफ़ी कुछ न्यू फैक्ट बताऊंगी जो शायद आपने पढ़े हों या नहीं पढ़े हों। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आप सभी के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट होगी। जैसे कि हम सभी को पता है कि नेट का एग्ज़ाम नेक्स्ट मंथ हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, एंड लेक्चरर और एलडी की वैकेंसी भी, अ, नेक्स्ट टू नेक्स्ट मंथ आ सकती है। तो यही सारे के सारे टॉपिक्स जो मैं पढ़ा रही हूँ, जितने भी राइटर हैं वो सभी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं और उम्मीद करती हूँ कि इनमें से काफ़ी कुछ क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का topic ROBERT BROWNING। ROBERT BROWNING का लाइफ स्पैन है 1812 से 1889, 1812 से 1889। इनका बर्थ प्लेस है कैम्बरवेल लंदन, कैम्बरवेल लंदन में। एंड इनकी वाइफ जो है उनका नाम है एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग। तो इनकी वाइफ भी बहुत ज़्यादा फेमस थी, इनफैक्ट इनसे भी ज़्यादा फेमस इनकी वाइफ थी। ROBERT BROWNING major Victorian poet हैं और ये greatest poet of dramatic monologue हैं, मतलब कि इनको फादर ऑफ ड्रामेटिक मोनोलॉग भी कहा जाता है। और ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है? ये एक नैरेटिव टेक्निक है, ठीक है। और ये रॉबस्ट ऑप्टिमिज्म को फॉलो करते थे, मतलब कि रो-, रॉबस्ट ऑप्टिमिज्म का मतलब होता है एनर्जेटिक, उत्साहवादी, और ऑप्टिमिज्म मीन आशावादी। इनकी पोएट्री ऑब्सिक्योर पोएट्री थी, मतलब अस्पष्ट, ऑब्सिक्योर मीन अस्पष्ट। अब बात करते हैं इनकी कुछ फेमस शॉर्ट पोएम्स की। सारी की सारी नहीं है बट जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने लिखाई है। तो वो है number 1 Pippa Passes, number 2 my last Duchess, number 3 poor Ferrier's lover, number 4 Andrea del Sarto, number 5 Rabbi ben Ezra, number 6 Proserpine और नंबर 7 एसोलैंडो। एसोलैंडो जो पोएम है ये इनकी डेथ के दिन पब्लिश हुई थी। कब हुई थी? इनकी डेथ के दिन पब्लिश हुई थी। तो एग्जाम में पूछ लेता है कि ऐसी कौन सी पोएम है जो इनकी डेथ के दिन पब्लिश हुई थी। एंड जो एंड्रा डेल सार्तो है, एंड्रा डेल सार्तो जो है एक फेल्ड पेंटर की स्टोरी है, तो ये एक ट्रेजिक स्टोरी है, ठीक है। और ये इटालियन रेनेसा सेटिंग है इसकी। कहाँ है इसकी सेटिंग? इटालियन रेनेसा। अब बात करते हैं ट्रायो ऑफ विक्टोरियन एज। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो ये काफ़ी टाइम क्वेश्चन आ चुका है बहुत सारे पेपर्स में कि ट्रायो ऑफ विक्टोरियन एज कौन-कौन से हैं। तो मैं बताती हूँ आपको कि ट्रायो ऑफ विक्टोरियन एज कौन है। इसका हम शॉर्ट ले लेते हैं टी ए बी टैब।
जो ये फॉर्मूला है इसको आप अगर याद रखेंगे तो आपके लिए एग्जाम में इजी हो जाएगा। तो टैब से हमारा निकलता है T for Tennyson, A for Arnold और बी फॉर BROWNING। मतलब कि ट्रायो ऑफ विक्टोरियन एज कौन-कौन हो गए हमारे? टेनिसन, आर्नोल्ड, BROWNING। तो इसकी जो हमने फॉर्मूला बनाया है टैब बनाया है, T A B tab, Tennyson, Arnold, BROWNING। Tennyson हमारे most representative poet of Victorian age हैं। ये मेरे टेनिसन, अ, का जो video बनाई है उसमें आप देख लीजिएगा, अगर जिसने भी नहीं देखी होगी तो। तो Tennyson is the most representative poet of Victorian age. And Victorian age कब से कब तक है? वो है 1837 से 1901। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट, अ, ईयर है दोस्तों, इसको याद कर लेना। पूछ लेता है कि कभी-कभी विक्टोरियन एज कब से कब तक है, तो है 1837 से 1901। एंड बात करते हैं ROBERT BROWNING की, तो ROBERT BROWNING हमारे ऑप्टिमिस्टिक हो गए, जैसा कि मैंने अभी बताया था, ये आशावादी हैं, ऑप्टिमिस्टिक। एंड आर्नोल्ड जो है, मैथ्यू आर्नोल्ड, वो हमारे पैसिमिस्टिक हैं, यानी कि निराशावादी है। अब बात करते हैं कुछ फेमस कोटेशन की। फर्स्ट कोटेशन है God's in his heaven all's right with the world, मतलब भगवान अपने स्वर्ग में है और इस दुनिया के साथ सब ठीक है। ये कोटेशन ली गई है पिपा पासेस पोएम से। नेक्स्ट कोटेशन है I was ever a fighter so one fight more the best and the last, मतलब मैं हमेशा से एक फाइटर था, तो एक फाइट और जो सबसे अच्छी और लास्ट है। ये कोटेशन ली गई है प्रोस्पाइस से। कौन सी से? प्रोस्पाइस से। ये ग्रीक ओरिजिन की पोएम है, ठीक है। अगली कोटेशन है grow old along with me the best is yet to be, मतलब मेरे साथ बूढ़े हो जाना, आखिरी होना अभी बाकी है। ये कोटेशन ली गई है रब्बी बेन एजरा पोएम से, ठीक है। किससे ली गई है? रब्बी बेन एजरा से। ये रब्बी बेन एजरा कौन है? पर्सियन फिलोसोफर एंड मैथमेटिशियन है। अब कुछ वर्क की बात कर लेते हैं ROBERT BROWNING के। तो इनका फर्स्ट वर्क है पाउलिन। कौन सा है? पाउलिन। 1833 इसका ईयर है और इसका सब टाइटल है a fragment of a confession. This work is written under the influence of Shelley. ये शैले के प्रभाव में इन्होंने वर्क लिखा है और पाउलिन इनका फर्स्ट वर्क है। नोट डाउन कर लेना दोस्तों, पाउलिन इनका फर्स्ट वर्क है जो पब्लिश है 1833 में। इसी के अंदर एक सॉर्डेलो वर्क भी छपा था, वो छपा था 1833 में, बट लेकिन सेपरेटली जो सॉर्डेलो छपा था वो था 1840 में। कब पब्लिश हुआ था? 1840 में। ये सॉर्डेलो वर्क है, ये दांते का जो डिवाइनिया कॉमेडिया है उससे इन्फ्लुएंस्ड है। किससे? दांते का डिवाइनिया कॉमेडिया वर्क से सॉर्डेलो इन्फ्लुएंस्ड है।
और दांते इटालियन पोएट हैं। अब डिवाइनिया कॉमेडिया के जो पार्ट हैं वो तीन पार्टों में डिवाइड है। कितने पार्ट में? तीन पार्ट में डिवाइनिया कॉमेडिया डिवाइड है और इनके पार्ट के नेम है number one Purgatorio, number two Inferno, number three Paradiso. ठीक है, और जो परगेटोरियो है ये क्लासिकल पोयम है और इसी से ही सॉर्डेलो पोयम ली गई है। नेक्स्ट वर्क है इनका बेल्स एंड पोमीग्रेनेट्स और इसका पब्लिशिंग ईयर है 1846, 1846। It is also known as poetry and thought. इसको पोएट्री एंड थॉट से भी जाना जाता है। It is contains two volume of lyric and poem. इसकी दो वॉल्यूम है, लिरिक एंड पोयम। तो वॉल्यूम थ्री में कौन-कौन सी, अ, पोयम आई थी वो भी देख लेते हैं। इन वॉल्यूम थ्री 1842 में ये वॉल्यूम थ्री छपा, जिसमें my last duchess and second Porphyria's lover poems थी। ठीक है, वॉल्यूम थ्री में कौन-कौन सी पोयम थी? My last duchess and number two Porphyria's lover. और इसका जो वॉल्यूम सेवन है वो 1845 में पब्लिश हुआ। किसमें? 1845 में आया था। और इसमें कौन-कौन सी पोयम आई थी? वो आई थी number one the bishop order his tomb at Saint Praxed church और number two the lost leader. BROWNING called this term for Wordsworth. मतलब BROWNING ने लॉस्ट लीडर किसको कहा था? वर्ड्सवर्थ को कहा था। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों और काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि BROWNING ने लॉस्ट लीडर किसे कहा था? ये कहा था वर्ड्सवर्थ को। नोट डाउन कर लेना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, काफ़ी लंबी, अ, वीडियो हो गई है। तो इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें मैं सारे के सारे इसके वर्क और पोयम की डिटेल सब बताऊंगी। तो प्लीज़ मेरे नेक्स्ट पार्ट का वेट कीजिएगा एंड इस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जिसने भी मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे भी चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। तो दोस्तों thank you so much, bye bye and stay safe and healthy.